Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम टर्म्स और कंडीशन का पेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने blogger या website के लिए पीसी में। तो फ्रेंड्स, आपको मैं पूरा बताऊंगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो without wasting any time let's begin with this video. तो इसके लिए फ्रेंड्स हमें वापस से सेम website में जाना है, website पॉलिसीज डॉट कॉम। जैसे मैं यहाँ पे बैक कर देता हूँ या मैं दोबारा से ओपन कर लेता हूँ। ये बहुत ही अच्छी website है क्रिएट करने के लिए, privacy policy जैसी चीज़ें। तो हम ये अपने ब्लॉग के लिए यहीं से क्रिएट करेंगे। हम गेट स्टार्टेड में क्लिक करेंगे और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन का आ रहा है option, create terms and condition, इसमें हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम इसमें क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अगेन ये थोड़ा सा स्मॉल हमसे थोड़ा सा डिटेल पूछेगा, तो ये हमें पहले लोकेशन ही पूछ रहा है, तो हम यहाँ पे अपनी कंट्री सेलेक्ट कर देंगे। आप अपनी कंट्री सेलेक्ट कर दीजिए, मैं अपनी कर देता हूँ। और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट स्टेट हमें सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे लिखा है what will this terms and condition be used for, तो हमें website कर देना क्योंकि हमारी website है। इसका हमें यूआरएल पेस्ट करना है, तो मैं यूआरएल मैंने पहले कॉपी कर लिया था तो मैंने पेस्ट कर दिया। इसके बाद फ्रेंड्स हमें यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ लिखा हुआ है would you like to create a premium terms and condition with additional clause and provision. अगर आप ये करते हैं तो यस, नहीं तो नो, तो मैं नो कर देता हूँ, ये फ्री है क्योंकि। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स ये पूछ रहा है do you operate your website under company. अगर आप ये किसी कंपनी के अंडर पे ऑपरेट कर रहे हैं तो आप यस कर दीजिएगा, नहीं तो नो कर देंगे हम, क्योंकि मैं नो ही प्रेफर कर रहा हूँ इस क्वेश्चन के लिए। अब हम यहाँ पर can user sign up and create account on your website, तो यहाँ पे मैं यस कर देता हूँ। और do you monitor and review users account manually, तो यस या नो हम कर सकते हैं, तो मैं नो कर देता हूँ। और do you reserve the rights to suspend और टर्मिनेट यूजर्स अकाउंट, तो मैं यहाँ पे यस करके नेक्स्ट कर दूंगा। ये हमने कर दिया फ्रेंड्स। अब हमें यहाँ पर do you have any age requirement for your users, तो मैं यहाँ पे no there is no any age requirement कर देता हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं इसे फिल। Do you have और हैव और allow content meant only for adult audience, यहाँ पे यस अगर आपके लिए है ऐसा तो आप यस कीजिएगा, नहीं तो मैं नो कर देता हूँ क्योंकि मेरे में कोई ऐसा कंटेंट नहीं जो एडल्ट्स के लिए सिर्फ हो। अब हम नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे आ गया है next option, can users publish anything on your website, यहाँ पे कुछ भी पब्लिश कर सकते तो मैं यस या नो कर सकता, तो मैं नो कर देता हूँ और नेक्स्ट में हम क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा फिफ्टी परसेंट हो गया है फिल। और यहाँ पे एक और ऑप्शन है do you currently sell और प्लान और सेलिंग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज ऑन your website, क्या आपका कोई प्लान है इसमें प्रोडक्ट और सर्विस सेल करने के लिए? अगर आपका हो तो आप यस कर दीजिए, तो आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा, नहीं तो मैं नो कर देता हूँ, मेरा कोई प्लान नहीं है ना मैं इस पर्पस के लिए अपनी website बना रहा हूँ। अब हमें यहाँ पर do you have affiliate links on your website, तो यहाँ पे अगर एफिलिएट लिंक है जैसे कि अमेजोन एफिलिएट, फ्लिपकार्ट एफिलिएट वगैरह आपके में है अगर, तो आप यस कर दीजिए, तो मैं नो कर देता हूँ।
हमें यहाँ पर do you display ads on your website, अगर आप करते हैं तो यस, तो आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा, तो मैं नो कर देता हूँ अभी के लिए, क्योंकि मैं आपको डेमो के लिए शो कर रहा हूँ। अब हमें यहाँ पर do you send email newsletters to your users, यहाँ पे यस में मैं क्लिक कर दूंगा, क्योंकि मैं ईमेल्स चाहता हूँ सेंड करना यूजर्स को अपनी website के मीन्स से। अब यहाँ पर हमें what additional clauses would you like to include, assignment, disclaimer of warranty, dispute, ये सब आ रहे हैं ऑप्शन। आप जो चाहें, आपको जो अच्छे लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं कोई भी सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट में हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे आ रहा है how can users contact you regarding the policy, तो हमने कॉन्टैक्ट फॉर्म बना ही लिया है तो उसमें मैं क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे यूआरएल मांगेगा तो हम यूआरएल अपने कॉन्टैक्ट फॉर्म का फिल कर देंगे। वहीं पे ड्राइव के ऑप्शन पर जाकर, जैसा मैंने आपको एचटीएमएल कोड वहां से कॉपी किया था, आप वहां से इसका लिंक भी कॉपी कर सकते हैं और आप नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। और हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे और हम नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, अब ये देखिए how will you notify users of privacy update, तो ये मैं अपने हिसाब से सिलेक्ट कर देता हूँ, नोटिफाई यूजर्स विया ईमेल, और नेक्स्ट में हम क्लिक कर देंगे। अब ये लास्ट है फ्रेंड्स, ये देखिए I have read and agree the terms of service की टर्म्स ऑफ सर्विसेज है वो आपको रीड करनी है, फिर उसके बाद आप इसे एग्री करिएगा। मैंने इसे पहले से रीड कर लिया है, अब मैं इसे एग्री कर देता हूँ। Create my terms and conditions में हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह से क्रिएट हो गई है। अब हमें यहाँ पर एचटीएमएल कोड में जाना है और नीचे यहाँ पर हमें ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, कॉपी पॉलिसी कंटेंट, तो हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। ये कॉपीड हो गया है, ये कॉपी हो गया है। अब हमें यहाँ पर अपने ब्लॉग में जाना है, यहाँ पे पेजेस में हमें फिर से प्लस के आइकन में क्लिक करना है। ये लास्ट पेज है, फिर मैं आपको बता दूंगा कैसे हम इसे अपने ब्लॉग में ऐड कर सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी ये शो नहीं होता है। तो इसे मैं नेम दे देता हूँ, इसका टाइटल हम डालेंगे terms and conditions, terms of services आप इसे लिख सकते हैं। मैं इसे टर्म्स एंड कंडीशन ही नेम देता हूँ। ये हमने लिख दिया। अब हमें यहाँ पर नीचे यहाँ पे एचटीएमएल व्यू में जाना है और जो हमने कॉपी किया था उसे हम कर देंगे पेस्ट और पब्लिश कर देंगे। ये हमने पब्लिश करके कंफर्म कर दिया। ये थोड़े टाइम में पब्लिश हो जाएगा। मैं आपको व्यू करके दिखा देता हूँ। ये टर्म्स एंड कंडीशन, जैसे हम व्यू के आइकन में क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा लोडिंग लेके फ्रेंड्स, ये स्क्रॉल करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये टर्म्स एंड कंडीशन का पेज भी हमारा क्रिएट हो गया है। आप देख सकते हैं कितना प्रोफेशनली ये क्रिएट हुआ है। ये बहुत ही सिंपल वे से क्रिएट करने का जेन्युइन तरीका है। तो इस तरीके से हम इसे क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं आपको बता देता हूँ, कभी-कभी ये शो नहीं करता है। जैसे मैं यहाँ पे व्यू ब्लॉग में जाता हूँ तो हमें व्यू ब्लॉग में यहाँ पर टर्म्स और कंडीशन का पेज शायद देखने को मिले, ये अबाउट अस का। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलता है। अब मैं आपको बता देता हूँ कैसे हमें इसे ऐड करना है। कई लोगों को इसी में प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स, इसके लिए पहले हमें यहाँ पर लेफ्ट साइड में लेआउट में जाना है। लेआउट से हम अपने ब्लॉग को एडिट कर सकते हैं।
यहाँ पे हमें हेड, हेड राइट ये हमें सिलेक्ट कर लेना है। कहाँ पे हमें ये करना है, मेन, ये हमें कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। हेड में ये टॉप पे आएगा, नहीं तो हेड राइट, तो मैं ये हेड राइट में एडिट करता हूँ। जैसे हम इसमें क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये यहाँ पे टाइटल मांगेगा और कंटेंट, तो कंटेंट हमें यहाँ पे डालना है टेक्स्ट की हेल्प से, और नहीं तो हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे और मेन का ये ऑप्शन आ रहा है ऐड गैजेट, इसमें हम क्लिक कर देंगे प्लस के आइकन में। यहाँ से हम गैजेट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि ये आ रहा है AdSense, body search, blog search, blog archive, pages, labels, ये हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे सर्च करके ढूंढ लेना है पेजेस कहाँ पे लिखा हुआ है, क्योंकि हमें पेजेस ऐड करने हैं। तो ये पेजेस का आइकन आ गया, मैं यहाँ पे प्लस के आइकन में क्लिक कर दूंगा। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, ये टाइटल ऑप्शनल है, आप पेजेस के नाम से भी इसे कर सकते हैं। जैसे कि मैंने टाइटल को कट करके डाल दिया कॉन्टैक्ट अस, मैं एक को डाल के दिखा देता हूँ। सेम मैनर में आपको सबको फिल करके एंटर कर देना, तो आपके सभी डिस्प्ले होने लगेंगे। ये यहाँ पे देखिए home, terms and condition, disclaimer, आपको कौन सा ये पेज ऐड करना है, तो मैं कॉन्टैक्ट अस मैंने नेम दिया तो मैं कॉन्टैक्ट अस ही ऐड करूंगा। और ये होम वाला आप चाहें तो इसे रिमूव कर सकते हैं। ये कॉन्टैक्ट अस ही मुझे ऐड करना है और हम नीचे स्क्रॉल करेंगे और सेव के आइकन में क्लिक कर देंगे। तो फ्रेंड्स जैसे ही हम इसमें क्लिक करेंगे, अब हम व्यू ब्लॉग में जाएंगे। जैसे हम व्यू ब्लॉग में जाते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये आ रहा है कॉन्टैक्ट अस का ऑप्शन, ऊपर ही यहाँ पे आ रहा है। जैसे हम इसमें क्लिक करेंगे तो हमारा ये कॉन्टैक्ट अस का फॉर्म आ जाएगा जो हमने क्रिएट किया है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से बहुत ही अट्रैक्टिव मैनर में ये ओपन हो गया है। इस तरीके से हम क्रिएट कर सकते हैं ये सब पेज। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ऐसे ढेर सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट अपलोड के नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए बगल वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलिएगा।